शिशुपाल के अत्याचारों का घड़ा भर गया है भर गया है अब कृष्ण भगवान की तरे कृष्ण रूपी बन जाओ और कृष्ण भगवान की तरे इनको निकाल दो इनको खत्म कर दो और जब आप सामने देखते हैं कि चाहे पाटशालाओं में चाहे भरती में चाहे आपके नौकरियों में चाहे कुछ भी हो हर चीज में घोटाला घोटाला भरस्टा चाहरा है तो कैसे मायूस होते होंगे तो कैसे आपका दिल मजबूत बने और आप आगे बढ़ते चले जाएं जब आपने किसी पर भरोसा किया आपने अपना पूरा भरोसा एक नेता में डाला एक पार्टी में डाला और आपको पता चला कि साड़े तीन सालों से उससे पहले भी जब इनकी सरकार थी तो सिर्फ ब्रष्टा चार ब्रष्टा चार करते रहे मैं जानती हूं कि आप पेसे कुछ लोग हैं जो सोचते हैं कि चलो खा रहा है थोड़ा बहुत उसको खाने दो हमारा काम तो करे है की नहीं मैंने बहुत बार सुना है कि लोग कहते हैं चलो कोई बात नहीं थोड़ा बहुत सब करते हैं लेकिन कभी से कम हमारा काम तो हो रहा है मैंने बहुत बार कभी सुना है लेकिन यहां तो परिस्तिती है कि खाये जारें, खाये जारें, खाये जारें आपका एक काम नहीं हो रहा है आप अपने बच्चों को पाच साला भी नहीं बेज सकते यह जानने के बिना कि वहां पे भी ब्रस्टाचार हुआ है यहां व्यापन का घोटाला हुआ पचास से अधिक लोगों की मौत हुई इन्होंने जाच कराई यह जो एडी यह सब के घर भेज देते हैं एजन्सियों को पता चला कि किसी ने इनके खिलाफ कुछ कह दिया, लिख दिया एक दम एडी पहुँच गई उनके घर घोटाले हुए हैं, इनके अधिकारियों के घर में क्यों नहीं पहुची इनके नेताओं के घर में क्यों नहीं पहुची तो यह सवाल आपको पूचने है जब मान नर्मदा के साथ घोटाला हो सकता है, ब्रस्टाचार हो सकता है जब महा काल की मूर्तियों के साथ सब्त रिशियों की जो मूर्तियां है उन्हें स्थापित एक दन किया, अगले दन बह गही इनके साथ जब व्रश्टा-चार हो सकता है जब भगवान के साथ कोई गोटा ला और व्रश्टा-चार करने की हिम्मत करता है तो क्या समय नहीं आ गया है इनको बगल डालने का बताइए देखिए देश की आंधी देश की आंधी इस देश का नोजवान है जाओ मेरे भाई और बेनो आपको बचाने के लिए कोई आंधी नहीं आ रही है आप खुद को बचाईए यह जो आपके साथ हो रहा है यह गलत है जो रोज रोज आप जी रहे हैं आप संघर्ष कर रहे हैं यह गलत है मेरे नजवान भाईयों आपपीस देते हैं ठ्यूशन की देते हैं कि नहीं जब आपको भरती की परीक्षा भरनी पड़ते हैं आप संघर्ष करते हैं कि नहीं माता पिता आपके लिए खेती करते हैं, नौकरी करते हैं संघर्ष करके आपके लिए पैसे कटे करते हैं कि आपकी फीज भरेंगे कि नहीं तो क्यों उनको आपने इतनी हिम्मत दे दी है कि जब आप परीक्षा देने जाते तो बार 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 उनकी भर्दी की परीक्षाओं में ये घोटाला करते हैं मैंने उत्तर प्रदेश में देखा हैं, मैंने उत्तर प्रदेश में ऐसे नौजवान देखे हैं, जिनके दस, दस साल गुजर गए हैं, एक परिक्षादी, मार्क्स नहीं निकले, उसमें कुछ गोटाला हो गया, दूसरी परिक्षादी, उसमें भी गोटाला हो गया, बर्ती क लिस्ट नहीं निकली, इंतजार करते रहे, ये सोचके कि हमने पैसे खर्चे है, हमने मेहनत की है, एक ना एक दिन हो जाएगा इंतजार करते रहे जो बच्चा 22 साल का था, 21 साल का था, अब 30 साल का हो गया, अभी तक उसको नौकरी नहीं मिली, ये परिस्थितियां है, इन प्रदेशों में, जहाँ भाजप्पा सरकार में हैं, सत्ता में हैं, क्योंकि इनका हांकार बहुत बढ़ गया है, मेरी बहनों और भाईयों, बहुत जादा लूट होने लगी है, और कोई रोक, कोई लगान नहीं है, आप सोचिए, जब आप ही की संपत्ती, इस देश की संपत्ती, जो सबसे बड़े बड़े पी एस यू है, वही अपने दोस्तों को बेच डाले, जब यहां खड़े हुए जितने भी अधिकारी हैं, पुलिस वाले खड़े हैं, कर्मचारी हैं, इनको पुराना पेंशन नहीं मिलता, जब इसको देने का समय आता है, तो आपको बताया जाता है, कि पैसे नहीं हैं, तो अगर पैसे नहीं हैं, तो अडानी जी के हजारो करोर लोन माफ कैसे हो रहे हैं, अगर किसान के कर्ज माफ नहीं हो सकते, तो ये बड़े बड़े द्योग पतियों के कर्जमाफ कैसे हो रहे हैं ये सवाल आपको पूछना पड़ेगा क्योंकि आप अगर ये सवाल नहीं पूछेंगे तो हमारी नहीं इन सब नेताओं की नहीं आप सब की जिन्दगी बरबाद होगी आपका भविष्य बरबाद होगा आपके आने वाले दिन अच्छे नहीं बुरे होंगे और ये बात आपको गहराई में समझनी पड़ेगी आज ऐसी परिस्थती बन गई है कि कुछ लोगों ने नेताओं को भगवान बना दिया नेता भगवान नहीं है बहन और भाईयों आप मेंसे उभर के आता है आप कितने इनसान है और जब उसका आंकार बहुत जादा बर जाता है जब वो आपकी परवा नहीं करता तो इस लोग तंत्र ने जिसमें हम सब को गर्व है इस लोग तंत्र ने आपको अधिकार दिया है कि आप उसको निकाले उसको सबक सिखाएं उसको जिम्मेदार बनाएं उसको जवाब दे बनाएं और ये आपकी जिम्मेदारी है आज आपके प्रदेश में इतनी महंगाई है मैं जानती हूं बेहनों मैं जानती हूँ कि आप पर क्या रूजर रहा है मैं जानती हूँ कि जब आप सोच रहे होंगे कि तोहर का मौसम हा रहा है दसेरा हा रहा है धन्तेरस दिवाली आप कुछ खरीदना चाहते हैं आप जब दुकान जाते हैं तो घबराते हैं कि हम यह सब चीजें ले पाएंगे कि नहीं आदी चीजें खरीते हैं आदी छोड़ देते हैं मैं जानती हूँ आप सुचती है कि किस तरह से थोड़ी बहुत बचत हो जाए घर में थोड़ा कम खाके थोड़ा सा काम जादा करके मैं जानती हूं कि कितनी मुश्किल समाज का कितना अब भोज उठाती है आपको बताया जाता है कि राशन हमने मुफ्त कर दिया वाँ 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 बहुत बड़ी है वहां हजारो करोड के लोन मुफ्त में मिल रहे है यहां राशन पे हमें आपसे हाथ जोड़ना पड़ रहा है इन्हों ने कहा कि राशन आपको मुफ्त में दे रहे हैं अब आप सुचिए मैं एक राज बताती हूं आपको जब कॉंग्रेस की सरकार थी तब आपको राशन कितने में मिलता था साथ रुपे में उस समय गैस का सिलिंडर कितने का था चार सो पच्शीस रुपे तो मतलब चार सो पचासी रुपे में लगभग आपको राशन भी मिल जाता था और आपको सिलिंडर भी मिल जाता था अब ये कहते हैं इन्होंने राशन मुफ्त कर लिया जैसे बहुत बड़ा ऐसान कर लिया आप पे और अभी तक कल तक चुनाव के आने तक सिलिंडर कितने का मिल रहा था आपको ग्यारा सो पच्चीस रुपए तो जो आपको पहले सिलिंडर और राशन 485 रुपए में मिल रहा था आज आपको राशन मुफथ लेकिन सिलिंडर 1125 रुपए और चुनाव आया फट से कम कर दिया चुनाव आया आप सुन लीजिए इस बात को बहुत ध्यान से चुनाओ आया तो क्या-क्या नहीं हुआ चुनाओ आया तो घोशनाएं शुरू चुनाओ आया तो बोधी जी हर दो दिन यहां आकर कोई उधगाटन कर रहे हैं 18 साल में समय नहीं मिला उधगाटन करने के लिए ये पुल, ये सडके, ये सब विकास की बाते ये पहले नहीं हो सकती थी क्या समझ रखा है आपको भाई और बेनो अरे जागो इनको सिखाओ ये तो समझ रहे हैं कि किसानों के जीवन में मुश्किल पे मुश्किल डाले कि आप सिचाई के लिए इनसे भिक मांगे आपकी जो फसल बरबाद हुई है उसका मुश्किल आपको मिला है क्या सोयाबीन के किसान है हैं आपको मुश्किल मिला चलिए बारिश आई ही, बार आई ही कुछ सर्वे भी किया इन्होंने मुश्किल नहीं किया अब देखिए चुनाव आ रहे हैं देखिए क्या पता कुछ मुश्किल भी देदे चुनाव के बाद करेंगे नहीं करेंगे ये मत्पूछिए मेरे से फसल बीमे में गोट डाला तो हर तरफ गोट डाला तो आप बताईए इसका इलाज क्या है आज बेरोजगारी चरम पे है कि नहीं है है ना आपको मालूम है कितने पद खाली है मैं बताती हूँ सुनिए शिक्षों के करीब सत्तर हजार पद खाली विश्व विद्यानेयों में पच्छतर फीसिदी पद खाली सामुदायक स्वास्त केंद्रों में डॉक्टरों के 90 प्रतिशत से जादा पद खाली ग्रामीन समुदायक स्वास्त केंद्रों में सर्जन के 90 प्रतिशत से जादा पद खाली महिला रोग विशेशग्यों में 90 प्रतिशत से जादा पद खाली फीजिशन जो डॉक्टर होते हैं जो सारी बिमारियां समझ जाते हैं 90 प्रतिशत से ज़्यादा पद खाली बच्चों के डॉक्टर 90 प्रतिशत से ज़्यादा पद खाली पूरे प्रदेश की CHC में एक भी आख का डॉक्टर नहीं है मोतिया बिंद होती है आख में तकलीफ होती है कहां जाएंगे कहां जाएंगे प्राइविट में जाएंगे प्राइविट में चले जाते हैं अगर पैसे कमाने का मौका दिया होता आपको लेकिन इन साड़े तीन सालों में आप उससे पहले जितने सालों का इनका राज रहा है आपको कमाने का मौका कहां दिया जहां जहां से रोजगार बनना था चाहे बड़े बड़े PSTU इन्होंने बेच दिये छोटे छोटे उद्योग पर GST थोप कर नोट बंदी करके उन्होंने ठप करा दिये मुश्किल में है जितने भी मेरे दुकानदार बाई यहां बैठे हैं यह चोटे चोटे उद्योग पती है वो बताएंगे आपको कितनी कमाई हुई है GST भरते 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 उनको समझ में ही नहीं आ रहा है किस चीज़ की क्या GST है उनको खतम कर दिया खेती किसानी में रोजगार पैदा होता था मनरेगा होता था आपके गाव में वहां पे रोजगार बन तो रोजगार देंगे कहां से आपको आपको कमाने का मौका नहीं दे रहे हैं लेकिन आपके महिंगाई इतनी ठोप रहे हैं कि आपका जीना मुश्किल हो गया है। पर यह सब बाते मैं आपको यहां इस मंज़क पे खड़े हो कर समझा रही हूँ। आप सब को तो पहले ही मालोम है। जी आप रहे हैं। संगर्श आप कर रहे हैं। अपने बच्चों को स्कूल भेजने के लिए। उनकी किताबों को खरीदने के लिए। उनकी फीज भरने के लिए। उनकी भरती की परिक्साओं के लिए। उनकी नौकरियों को इंटर्वियूज के लिए। यह सब काम आपके ही समर्थन से आपके बच्चे कर रहे हैं। लेकिन करने के बावजूद कुछ नहीं मिल रहा है इसलिए मैं आप से कहना चाहती हूँ कि आप इन दौर समभाग के हैं आप जानते हैं कि पिछले 18 सालों में यहां कोई नई उनिवर्स्टी नहीं बिनी बनी है कि नहीं बनी कोई नया अस्पताल बना कोई मेडिकल कॉलेज तो क्या कर रहे हैं यह मोदी जी यहां आते हैं आज कल तो शिवराज जी का नाम लेने से भी शरम कर रहे हैं उनका नाम ही नहीं लेते कहते हैं मुझे वोट दो और वो तो आपके सीम बनने वाली नहीं हैं मैंने आपको बताया मैं भाशन सुन रही थी उनका पचास मिनट म नाम लिया तो कॉंग्रेस के जो कार्य करता है खुश हो जाओ भाई खुद नाम लेने के बजाए वो नाम ले रहे हैं आपका मैं तो कहती हूं छोटी हूं उनसे का मनोभव है उमर मी कम है लेकिन एक छोटी सी सला दे देती हूँ जितनी बार कॉंग्रिस का नाम पचास मिनट के भासन में लेते हैं दिकास का नाम ले लीजिए ये बता दीजिए कि 18 सालों में आपने इन दौर के लिए क्या किया आपने मध्यप्रदेश की जनता के लिए क्या किया कितने रोजगार बनाए कितने घोटाले बाजों को पकड़ा कितनों के पीछे एडी डाल दी कितने जेल में है किसानों के लिए कितनी राहत दी कितनी बिजली फ्री दी लेकिन ये बात नहीं कर सकते है इनमें हिम्मत नहीं है क्योंकि काम नहीं किया है इसलिए मैं बार-बार भरोसे की बात करती हूँ मैं बार-बार कहती हूँ, देखिये बहने एक नया बिल लाए संसद में महिला अरक्षन बिल खूब वह वह हुई पूरे देश भर में जितने भी विपक्षी दा लें हमने भी समर्थन किया कि चलो ये बहुत अच्छा कदम है बड़ी बड़ी घोशनाई हुई टीवी पे इस्तिहार हुए सब कुछ को आँ मोदी जी की बड़ी वावा हुई फिर क्या पता चला कि दस सालों के लिए ये लागू ही नहीं होगा इससे पहले जाती जंगरना करनी पड़ेगी उससे पहले परसिमन करना पड़ेगा दस साल लगेंगे तो फिर इस घोशना का मतलब क्या है इन चुनाओं के लिए फिर से मतलब क्या है आप महिलाओं को मजाख समझ रहे हैं आप समझ रहे हैं कि महिलाओं को आप कुछ भी कह दें और हम अंद्धे हो के आपको वोट देंगे हमारा अधिकार है ये ये हमारा अधिकार है कि हमारे रक्षन मिले हमारा अधिकार है यह कोई आसान नहीं कर रहा है हम पे और जिस तरह इस देश के एक एक वासी का अधिकार है इस संविधान में है कि हर चीज के लिए समान अधिकार होना चाहिए तो फिर जाती जान करना क्यों नहीं हो रही है जब इसकी बात उचती है तो ये चुप क्यों हो जाते हैं आपने देखा बिहार में सर्वे हुआ, सेंसस हुआ, क्या पता चला कि OBC, दलित और जन जाती संख्या कितनी है इनकी 84 प्रदिशत प्रदेश में तो बताईए बड़े बड़े पदों में जहां सबसे ज़्यादा लाब होता है क्या जहां सबसे ज़्यादा सत्ता होती है उन पदों में क्या 84 प्रदिशत इन जातियों के लोग हैं कि नहीं बताईए होने चाहिए कि नहीं तो जब ये बात उचती है तो ये चुप क्यों हो जाते हैं आप सब आदिवासी समाज के हैं, यहां से आपको पलायन करना पड़ता है, सच बात है कि नहीं, दिल्ली में बहुत सारे लोगों से मैं मिलती हूँ जो यहां से गए हुएं वहां पलायन करके, क्यों रोजगार धूनने के लिए, आपके क्षेत्र में जैसे मैंने पहले कहा, म पत्याचार है, आपने सारे वाइरल वीडियो देखे होंगे, क्या क्या नहीं कर रहे हैं, देश में सबसे ज्यादा बच्चियां, MP में गायब हैं, सबसे ज्यादा महिलाएं यहां से गायब होती हैं, यहां रोज 17 बलातकार होती हैं, बेहनों सुनो, क्योंकि आपको यह बड़ी बाते हैं, बड़े बड़ी घोशना हैं, चुनाओं से पहले कि आपको पैसे मिलेंगे, आपकी सुरक्षा होगी, आपको आरक्षन मिलेगा, बहुत बड़ी बाते हैं, 18 साल से सरकार में रही हैं, आपकी बच्चिया आज भी सुरक्षित नहीं हैं, यह सवाल प जब रुक्मणी जी के साथ लीला रचाई तो रुक्मणी जी ने क्या कहा कि घोडों का रत के घोडों की लगाम आप मुझे दे दीजिए मैं चलाओंगी ताकि किसी को गलत फहमी नहो अब मेरी बेहने मुस्कुरा रही हो लगाम अपने हाथों में लो अपने भविश्य का रत रुक्मणी जी की तरह चलाओ आगे देखो अरजुन की आँख और अरजुन के निशाने के तरह विकास अपने बच्चों का भविश्य अपने अधिकार इस देश को आगे बढ़ाने का काम अपनी नजर से मत खटाओ तुम अगली पीरी का परवरिश करती हो तुम समाज को बनाती हो अगर तुम समाज को मजबूत नहीं रखोगी तो यह समाज नहीं रहेगा जो आपकी परंपराएं है मेरी दादी इंद्रा गांधी कहती थी कि जो आदिवासी संस्क्रिटी है जो आदिवासी परंपराएं है इन्हें मजबूत रखना बहुत जरूरी है कभी इन्हें बदलने की कोशिश नहीं की उन्होंने जल जंगल जमीन का अधिकार आपको दिया पट्टे आपको दिये ताकि आप मजबूत बने और मेरी बेहने आज इस देश का एक एक नेता समझ गया है कि अगर महिलाओं का वोट उसे नहीं मिले तो वो सत्ता में नहीं आ सकता इसलिए मेरी बेहने जब मैं कहती हूँ कहती हूँ कि लगान समालो अपना रत खुद चलाओ मैं इसलिए कहती हूँ कि आज कौन सत्ता में आएगा कौन नहीं आएगा ये आपके हाथों में है इस बात को गहराई से समझो जब आपको जूटे वादे किये जाते हैं जब आपको बताया जाता है कि हम आपके लिए क्या क्या नहीं करेंगे तो जानते हैं आपकी बेटिया अगर है तो कभी कभी बेटिया आती है कहती है अच्छा लड़का मिल गया तो आप कहती है कि अगर हमें सादी के लिए तुम्हारे लड़का ढूनना है तो पहले हम जानना चाहेंगे कि उसकी क्या मजबूती है क्या करेगा अगर आपको लगे कि ऐसा लड़का है जो जूट मूट के बता दे लड़कियों को कि आपके लिए ऐसे ऐसे महल बनाएंगे हम आपको यहां ले जाएंगे ऐसा करेंगे वैसा करेंगे तो आप क्या कहेंगे अपनी बेटी से कि बेटा ध्यान रखो ध्यान रखो यह बहुत बड़ी बड़ी बाते करता है यह करेगा नहीं कहती है कि नहीं तो इतनी समझदार है हैं इतनी जिम्मेदार हैं अपने आपको फुसलाने मत दी दिये समझ जाएए कि ये राजनी ते खिलवार हो रहा है आपके साथ आपको अपना भविश्य मजबूत बनाना है तो जैसे मैंने शुरू में कहा अपने अनुभव पर उतरिये आप देखिए आपकी जीवन में तरक्की आई मेंगाई घटी आपके बच्चों को रोजगार मिला खेती में आप काम करते हैं वहाँ आपको कोई सहायता मिली सरकार से क्या नई पाठशालाएं बने विश्यो विद्याले बने हस बाग जाओ और एक ऐसी सरकार लाओ जो यह सारे काम आपको करके दिखाएं शिशुपाल के अक्प्याचारों का घड़ा भर गया है बर गया है अब क्रिशन भगवान की तरे क्रिशन रूपी बन जाओ और क्रिशन भगवान की तरे इनको निकाल दो इनको खत्म कर दो